हेलो दोस्तों, तो इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास एट के Geography के चैप्टर 2 के part 4 को। और आपने अगर चैप्टर 2 का part 1, 2 और 3 नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाकर पहले उसे देख लीजिए ताकि आपका जो भी कॉन्सेप्ट है इस चैप्टर को लेकर तो वो सब जो है क्लियर हो जाए। तो यहाँ पर ये जो part 4 है इसके अंदर हम लोग देखने वाले हैं topic natural vegetation and wildlife. तो यहाँ पर इसको थोड़ा ईजी बनाने के लिए हमें एक एग्जांपल दिया हुआ है जिसमें कहा गया है कि कुछ स्कूल के बच्चे जो हैं वो गए हुए थे एक एग्जीबिशन में, जहाँ पर जो भी चीज़ था वो बना हुआ था हैंडीक्राफ्ट, मीन्स हाथों से बनाया हुआ था। वहाँ पर जो गया इंडिया में जैसे हमारा कंट्री हो गया उसमें बहुत सारी चीज़ बनता है अलग अलग प्लेसेस में। तो वहाँ पर जो है कुछ एग्जाम्पल रखा हुआ था उन्हीं चीज़ों का। एक लड़की रहती है मोना, वो देखती है एक बैग को, वो बैग रहता है हैंड बैग, ठीक है, और बहुत ही सुंदर रहता है। तो जो उनकी टीचर रहती है वो एक्सप्लेन करती है कि देखो ये जो हैंड बैग है ये बना हुआ है जूट से। उसके बाद जो है वो लोग और भी चीज़ों को देखते हैं जैसे कि बास्केट हो गया, लैम्प सेट हो गया, चेयर हो गया। तो फिर उनके जो टीचर रहते हैं वो कहते हैं कि देखो ये जो चीज़ है ये आपका बना हुआ है केन्स मीन्स जैसे पतली लकड़े हो गए उनसे और बैम्बू से, ठीक है, बांस से बना हुआ है। फिर वो बताते हैं कि देखो ये जो बैम्बू मीन्स बांस जो हो गया ये ह्यूमिड रीजन में पाया जाता है इंडिया के, और जो है ये बहुत ही ज़्यादा मात्रा में उगता है। फिर जो है जैसी एक लड़की रहती है वो देखती है सिल्क को, ठीक है, सिल्क स्कार्फ। तो उनके जो टीचर रहते हैं वो बोलते हैं कि ये जो सिल्क स्कार्फ है इसको सिल्क वर्म से जो है मतलब गेन किया जाता है, ठीक है। टीचर फिर बताती हैं कि देखो ये जो सिल्क वर्म हो गया ये पाया जाता है मलबेरी ट्री पर, मीन्स ये लोग वहीं पे जन्म लेते हैं। और उसके बाद ये सुन के जो है बच्चे समझ जाते हैं कि कैसे जो नेचर में बहुत सारी चीज़ें हैं उनका हम लोग कैसे इस्तेमाल करते हैं। एक चीज़ और यहाँ पर ये नहीं बताया हुआ है कि जो टीचर है वो मेल है या फीमेल, तो आप लोग कुछ भी समझ सकते हैं, ठीक है, अपने अंडरस्टैंडिंग के लिए। अब आता है आपका natural vegetation and wildlife. तो अभी तो हमने देख लिया कि नेचर में जो कुछ चीज़ें हैं उनका कैसे इस्तेमाल करते हैं, अब इन्हीं के बारे में पढ़ना है। तो यहाँ पर ये जो natural vegetation and wildlife के बारे में बताया हुआ है कि ये जो Natural Vegetation और वाइल्ड लाइफ हो गए, जैसे कि पेड़ पौधे, जीव जंतु हो गया, ठीक है, जानवर, ये सब, तो ये तीन रहते हैं आपका लिथोस्फीयर, हाइड्रोस्फीयर और एटमॉस्फेयर के बीच में, और इनको हम लोग कहते हैं एक साथ मिलाकर बायोस्फीयर। मतलब कि ये जो लिथोस्फीयर हो गया, ठीक है, जैसे कि आपका अर्थ का सरफेस, हाइड्रोस्फीयर मीन्स Water, ये सब, एटमॉस्फेयर मतलब पूरा ये देख सकते हैं अपना एटमॉस्फेयर, ठीक है। तो यही कहा जा रहा है कि ये जो तीन चीज़ हो गए इनके बीच में क्या होता है, तो Natural Vegetation और वाइल्ड लाइफ रहता है, और इसी को जो है इन सब चीज़ों को मिलाकर हम लोग कहते हैं बायोस्फीयर। बायोस्फीयर में जो भी चीज़ है वो सब एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं, ठीक है, और जो है ये सब एक साथ जुड़े रहते हैं और इस तरह जो है लाइफ सपोर्ट करते हैं ये, और इसे हम लोग इकोसिस्टम कहते हैं। जैसे कि अगर मैं देख लूँ प्लांट का और एनिमल्स का, तो अगर जो हो गया कुछ एनिमल मर जाते हैं तो मरने के बाद जो है मिट्टी में मिल जाते हैं और वो खाद बन जाते हैं।
या फिर मैं देख लूँ कुछ एनिमल मरते हैं तो दूसरे एनिमल उनको खाना खाते हैं तो वो दूसरे के लिए भोजन हो गया। तो इसी तरह हो गया कि सब एक दूसरे दूसरे पे डिपेंडेंट है। अगर मैं गोट का एग्जांपल लूँ तो गोट जो हो गया वो पेड़ पौधे पे डिपेंडेंट है कि वो जो है उनका जो है मतलब सेवन करता है, जैसे लीव्स ये सब खाता है। तो देख सकते हैं सब एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो यही जो कनेक्शन हो गया इसको मिलकर क्या बनाता है, एक इकोसिस्टम बनाता है। और अगर इकोसिस्टम में कोई भी एक चीज़ अगर हट जाता है, ख़त्म हो जाता है, तो जो लाइफ या फिर कह सकते हैं कि सिस्टम जो हो गया ये पूरा डिस्टर्ब हो जाता है। तो इसको ध्यान रखिएगा कि जितने भी जीव जंतु हो गए, पेड़ पौधे हो गए, सबका रहना ज़रूरी है ताकि एक सही तरीके से लाइफ चल सके। और इस चीज़ को आप समझ सकते हैं फूड चेन से। तो फूड चेन में क्या होता है कि जैसे फ्रॉग को खाया किसने, स्नेक ने, स्नेक को खाया ईगल ने, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि अगर इसमें से कोई एक चीज़ भी ख़त्म हो जाता है हमेशा के लिए, ठीक है, नेचर से ही ख़त्म हो जाता है, तो कैसे दूसरे के लाइफ पे कितना ज़्यादा असर पड़ेगा। तो इसी चीज़ को समझ जाइए कि सब जो है ज़रूरी है, इसलिए सबका रहना ज़रूरी है, यही चीज़ इसमें बताया हुआ है। और इस टॉपिक में हमें सबका महत्व ही जानना है कि कैसे सारा चीज़ ज़रूरी है, और ये जानना है कि कैसे कुछ चीज़ें जो हैं वो ख़त्म हो रही हैं और हम लोग कैसे उन्हें बचा रहे हैं कि वो ख़त्म ना हो। और यहाँ तक ये भी जानना है कि कैसे कुछ कुछ जो लाइफ हो, जो पहले थे वो हमेशा के लिए ख़त्म हो गए हैं, जैसे कि डोडो हो गया, ये चीज़ ऐसे प्राणी जो है जो कि पहले एग्जिस्ट करते थे लेकिन अब जो है वो एग्जिस्ट नहीं करते हैं। तो यही चीज़ को हमें यहाँ पे बताना है। आगे इसमें बताया कि वेजिटेशन और वाइल्ड लाइफ जो हो गया वो हमें बहुत सारी चीज़ें प्रदान करते हैं। फूड हो गया, ठीक है, शेल्टर हो गया, यहाँ तक कि जैसे फ्रूट्स हो गए, ठीक है ना, खाना ये सब मतलब प्रदान करते हैं, और मेडिसिन्स हो गए। तो यहाँ पर यही देख सकते हैं कि कैसे हमें ये बताया जा रहा है कि कैसे ये बहुत ज़्यादा हमारे लिए यूज़फुल है। यहाँ तक कि प्लांट एनिमल्स हो गया, बहुत चीज़ें और भी प्रोवाइड करते हैं, फूड, शेल्टर, मेडिसिन एक्सेट्रा, बहुत सारी चीज़ें, रबर हो गया, गम हो गया, मतलब यही। तो इसमें क्या है, आपको टॉपिक में क्या देखना है मेनली, तो इनके यूजेस को देखना है, कैसे जो है हम जो है इसे प्रिजर्व कर सकते हैं। जैसे कि बहुत सारी चीज़ जो हो गया वो ख़त्म हो गया है तो उन्हें बचाना, ये सब चीज़ को लेकर सिंपली देखना है। तो हमें इनका इंपॉर्टेंस बताया गया और उसको प्रिजर्व करना बताया हुआ है इस टॉपिक में। सो जस्ट हमें हमने देखा कि जैसे Natural Vegetation मतलब कि पेड़ पौधे, वो हमें फूड हो गया, शेल्टर से प्रोवाइड करते हैं। अब हम देखने वाले हैं कि वाइल्ड लाइफ मतलब कि एनिमल्स, बर्ड्स, इंसेक्ट और एक्वेटिक लाइफ फॉर्म, ठीक है, ये सब आते हैं वाइल्ड लाइफ में। तो ये हमें क्या प्रोवाइड करते हैं, तो ये हमें हो गया milk, meat, hides and wool provide करते हैं। मिल्क हो गया, मीट हो गया, हाइड्स का मतलब हो गया आपका स्किन, मतलब कुछ एनिमल्स हो गए उनका स्किन यूज़ होता है, जैसे मेडिसिन हो गया या फिर अदर चीज़ में भी इस्तेमाल किया जाता है। ये इलीगल वाला बात नहीं किया जा रहा है। कुछ होते हैं कि स्किन को लोग मतलब एनिमल्स को मार के उनका स्किन जो है उसको बेचते हैं, मतलब वो इलीगल धंधा हो जाता है। लेकिन हाँ, कुछ ऐसे भी तरीके से स्किन का इस्तेमाल किया जाता है जिससे कि हमें बेनिफिट हो और वो सही भी हो, ठीक है। तो यहाँ पर यही बात किया जा रहा है कि ये सब हमें हनी ये सब प्रोवाइड कर देते हैं। तो हम लोग देख सकते हैं कि एनिमल्स भी है वो भी हमें मीट, हनी, ठीक है, ये सब प्रोवाइड करते हैं।
एक चीज़ और हो गया कि मान लीजिए कोई एनिमल मर गया तो उसको खाने के लिए स्कैवेंजर्स लाइक आपका वल्चर ये सब हो गया, वो हमें क्या प्रोवाइड करता है कि जो इन्वायरमेंट है उसको सही रखता है। तो वो जो है हमें एक क्लीनलीनेस जो हो गया वो प्रोवाइड करता है हमारे इन्वायरमेंट में। तो इस तरह से देख सकते हैं सबका एक अच्छा रोल है। कुछ फुल शेल्टर से प्रोवाइड करते हैं तो कुछ क्या है तो क्लीन कर करते हैं इन्वायरमेंट को, ये डेड ये सब चीज़ों को खाकर, यहाँ तक कि माइक्रोब्स हो गए, माइक्रो ऑर्गेनिम्स, वो भी जो भी डेड चीज़ें होते हैं, डेड एनिमल्स हो गया, प्लांट हो गया, ठीक है, उन्हें ख़त्म करके वो लोग भी हेल्प करते हैं कि इन्वायरमेंट जो है वो क्लीन रहे। तो यहाँ पर सबका इंपॉर्टेंस है, ये आपको ध्यान से दिख रहा होगा। और इसी वजह से सारे ज़रूरी हैं, सारे चीज़ जितना भी इन्वायरमेंट में हो गया, ठीक है, वो सब ज़रूरी है ताकि इकोसिस्टम जो है वो बैलेंस रह सके, सही से काम कर सके। अब यहाँ पर आ रहा है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ Natural Vegetation. तो Natural Vegetation मतलब वही हो गया आपका पेड़ पौधे ये सब हो गया, ठीक है। तो Natural Vegetation जो है वो आपका डिपेंड करता है कि किसी जगह का टेम्परेचर और मॉइस्चर कैसा है। जैसे कि पता चल सके कि वहाँ का जो है फॉरेस्ट होगा या फिर ग्रास लैंड मीन्स पूरा घास का मैदान होगा, स्क्रब्स होगा मीन्स झाड़ी होंगे, या फिर ट्यूंड्रा, ट्यूंड्रा मतलब कि ठंडा इलाका, ठीक है। तो चारों का मीनिंग आप समझ गए, ट्यूंड्रा मतलब ठंडा इलाका। तो वो कैसा इलाका होगा, वहाँ पर फॉरेस्ट होगा, ग्रासलैंड होगा या क्या होगा, या फिर हो सकता है कि वहाँ पर आपका डेजर्ट भी हो। तो इसी चीज़ को बताया हुआ है कि ये सब डिपेंड करता है आपका टेम्परेचर और वहाँ पर मॉइस्चर हो गया, ठीक है, इन सब चीज़ों पे, और क्लाइमेट भी हो गया एक फैक्टर। तो यही बताया हुआ है कि कहीं कहीं जो है बहुत ज़्यादा रेनफॉल होता है तो वहाँ पर जो हो गया कि बहुत ज़्यादा ट्रीज़ हो गया, बड़े बड़े लंबे लंबे ट्रीज़ होते हैं, घने ट्रीज़ होते हैं, जहाँ पर ज़्यादा रेनफॉल होता है वहाँ पर। और जहाँ पर ज़्यादा बारिश होता है वहाँ पर पेड़ पौधे घने बड़े इसलिए होते हैं क्योंकि उन्हें वहाँ पर Water का सप्लाई बहुत अच्छे तरीके से मिलता है। लेकिन वही कुछ प्लेस ऐसे भी होते हैं जहाँ पर जो है पानी बहुत मुश्किल से मिल पाता है, जैसे कि आपका डेजर्ट वाला रीजन हो गया, तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि वहाँ पर कैक्टस ये सब उगते हैं, तो उनका जो मतलब बाहर का जो पार्ट होता है ना उस पर वैक्सी टाइप का होता है। वैक्सी पार्ट इसलिए होता है ताकि जो उनके अंदर जो भी Water स्टोर है ना वो इवापोरेट ना हो सके जल्दी, ठीक है, इसलिए वैक्सी पार्ट होता है उनके बाहर। यहाँ तक कि उनका जो जड़ होता है वो भी बहुत ज़्यादा लंबा होता है धरती के अंदर, ठीक है, ताकि उन्हें पानी मिल सके। तो देख सकते हैं कि कहीं पर कैक्टस हो रहा है तो कहीं पर क्या हो रहा है आपका, तो बहुत अच्छे घने जो है क्या पेड़ पौधे हो रहे हैं। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टेम्परेचर, मॉइस्चर, उनके साथ कुछ और भी फैक्टर्स हो गए, रेनफॉल हो गया, क्लाइमेट, ये सब भी डिपेंड करते हैं कि वहाँ पर जो है फॉरेस्ट होगा, ग्रासलैंड होगा, या फिर आपका स्क्रब्स होंगे, मीन्स झाड़ ये सब हो गया, या टुंड्रा मीन्स ठंडी वाले चीज़ें होंगी, ये ठीक है, या डेजर्टिक प्लेस होगा, ये सब उसके ऊपर डिपेंड करता है। इस तरह से वर्ल्ड में हर अलग-अलग रीजन पे अलग-अलग चीज़ हमें देखने को मिलता है, ठीक है ना। आपका आ रहा है आपका यही डिस्ट्रीब्यूशन है ऑफ Natural Vegetation में कि ये जो थ्रोनी श्रब्स हो गए, मीन्स जो छोटे-छोटे झाड़ होते हैं, मतलब श्रब्स मतलब क्या, जैसे कि आपका तुलसी का पौधा है या उससे थोड़ा सा बड़ा-बड़ा जो हो गया, मतलब झाड़ टाइप में होते हैं, वो सब हो गया। तो वो सब आते हैं आपके ड्राई रीजन में जहाँ पर रेनफॉल कम होता है।
और इसलिए उनका जड़ बहुत बड़ा होता है। जैसे कैक्टस को भी आप ले सकते हैं कि कैक्टस जो हो गया वो भी उन्हीं के कैटेगरी में आता है और उनका भी जो जड़ होता है वो बहुत ज़्यादा बड़ा होता है। उनके जो हो गया सरफेस होता है उस वो जो हो गया वैक्सी वगैरह जैसे मैंने आपको बताया, ताकि जो है वहाँ पर ट्रांसपिरेशन ना हो सके ज़्यादा, जिससे कि उनका जो वाटर लॉस हो वो ना हो। ट्रांसपिरेशन प्रोसेस आप जानते भी होंगे कि लीव्स के द्वारा जो पानी हो गया उसका इवेपोरेट करना और एटमॉस्फेयर में जाना, तो ये चीज़ हो गया, ठीक है। तो और भाई टुंड्रा जो हो गया, टुंड्रा मीन्स ठंडे प्लेसेस पे, जैसे कि पोलर रीजन हो गया, वहाँ पर आप लीचेंस हो गया ये सब देख पाएंगे, क्योंकि लीचेंस क्या हो गया बहुत छोटे छोटे एक प्लांट की तरह हो गए, क्योंकि वहाँ पर जो हो गया मैक्सिमम पेड़ पौधे नहीं उग पाते हैं, क्योंकि वो वैसा प्लेस होता है कि सपोर्ट नहीं हो पाता है ज़्यादा लाइफ फॉर्म वहाँ पर, ठीक है। तो आप जानते ही होंगे इस चीज़ को कि ठंडी रीजन में ज़्यादा लाइफ फॉर्म सपोर्ट नहीं हो पाता है। और इसी वजह से क्या है कि सारे जगह के जो पेड़ पौधे हो गए मीन्स Natural Vegetation और वाइल्ड लाइफ मीन्स जानवर, ये सब भी जो है अलग अलग हैं, क्योंकि कुछ जानवर ठंडी में रह पाते हैं, कुछ गर्मी में, तो ये सब इन पे डिपेंड करता है। अब बोला जा रहा है कि जो पीपल हो गए हैं जो कि दुनिया में रहते हैं, ठीक है ना, ये हो क्या रहा है कि दो सेंचुरी पहले मीन्स 200 साल पहले जितना पॉपुलेशन था ना, उससे ज़्यादा पॉपुलेशन, डबल पॉपुलेशन अभी है। इस वजह से हम लोग देख सकते हैं कि उन्हें रहने के लिए जगह चाहिए, खाना ये सब चाहिए, तो वो लोग फॉरेस्ट को क्लीन करते हैं, क्रॉप्स को ग्रो करने के तरीके ढूंढते हैं। इस तरह से क्या है कि वो लोग जो है मतलब पेड़ पौधों को काट दे रहे हैं, ठीक है। इवन वो लोग जो है रिसोर्सेज का भी जो हो गया बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इस तरह से उनको हम लोग कंजर्व नहीं कर पा रहे हैं। पेड़ पौधे को काटना, रिसोर्सेज को ज़्यादा इस्तेमाल करना और एनिमल्स को भी जो है जैसे किल करते हैं अपने पर्पज़ के लिए, ठीक है। तो यही सब चीज़ जो है ना बताया जा रहा है कि पॉपुलेशन बढ़ने के साथ जो है थोड़ा क्राइम भी बढ़ा हुआ है, ठीक है, पहले से कि एनिमल्स को किल ये सब करते हैं। तो इन सब चीज़ को हम लोग कैसे अब जो है कंट्रोल करें, तो यही यहाँ पर आ गया कंजर्व करने का तरीका कि Natural Vegetation और वाइल्ड लाइफ को कैसे कंजर्व किया जाए। तो अभी जो फॉरेस्ट हो गया, ठीक है ना, प्लांट हो गया, ये सब हमें क्या देते हैं, शेल्टर देते हैं, एनिमल्स हो गए, ये सब चीज़ हो गया जो कि फूड ये सब भी हमें प्रोवाइड करते हैं। तो इन सबको बचा के रखने के लिए जो हो गया, ताकि जो इकोसिस्टम है वो मेंटेन रख सके। जैसे मैंने अभी बताया कोई भी एक अगर जीव जंतु मरता है तो इकोसिस्टम थोड़ा डिस्टर्ब हो जाता है। तो यही इसको सही से मेंटेन रखने के लिए हमें जो हो गया इनको बचाना होगा, और साथ में इन ये जहाँ पर रहते हैं किसको मतलब है ना उस प्लेस को भी बचाना होगा, नहीं तो अगर उनका घर ही जैसे उजड़ जाएगा तो वो लोग रहेंगे कहाँ पर। तो ये जो डेंजर हो गया बहुत ही सिचुएशन हमारे लिए कि लोग उन्हें मार देते हैं, या फिर जो हो गया वो जहाँ पर रहते हैं उस शेल्टर को उनके काट दिया जाता है, जिससे कि वो लोग रह नहीं पाते हैं और इस तरह भी उनकी मृत्यु हो जाती है। और ये जो हो गया कि ज़्यादा पेड़ों को काटने से कुछ पेड़ ऐसे भी हो जाते हैं जो कि ख़त्म हो जाते हैं, मीन्स वो लाइफ उनका पूरा ख़त्म हो जाता है। या फिर ज़्यादा किल करने भी किसी एनिमल्स के, ठीक है, या फिर उनका जहाँ पर लोग रहते हैं उस प्लेस को ख़त्म करने से क्या होता है कि वो जो एनिमल है वो मरते मरते उनका भी जो गया प्रजाति ही ख़त्म हो जाता है। तो इस चीज़ को बचाना बहुत ज़्यादा बड़ा जिम्मेवारी हो गया है अभी।
सो अभी हमने देखा है कैसे ह्यूमंस हो गए, उनके वजह से भी जो है लाइफ फॉर्म्स जो है वो एक्सटिंक्ट कर रहे हैं, मीन्स ख़त्म होने का कगार पर आ गए हैं। कुछ और भी नेचर के द्वारा भी होता है, जैसे कि बाढ़ आ जाना कई जगह पर, ठीक है ना, फॉरेस्ट में आग लग जाना किसी वजह से, नेचुरली भी लगता है, कभी कभी ह्यूमंस के भी गलती से होता है। तो ये जो नेचुरल फैक्टर हो गया, इनके वजह से भी जो होता है कि कुछ एक्सटिंक्शन हो जाता है किसी एनिमल का या प्लांट का। तो इसको बचाने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि बहुत सारा जैसे कि इनको जो है सेफ रखने के लिए हम लोग जैसे जू हो गया, ठीक है ना, या फिर सेंचुरीज़ हो गए, ठीक है, या बायोस्फीयर रिजर्व्स हो गए, उन सब जगह पे इन्हें रखा जाता है ताकि ये जो है बचे रह सकें। जैसे कि टाइगर हो गया, लायन हो गया, एलिफेंट हो गया, इनका जो तादाद है, मीन्स जो पॉपुलेशन हो गया, बहुत कम हो गया है। हो सकता है कि अगर सही से केयर ना हुआ तो ये फ्यूचर में ख़त्म ही हो जाए, मीन्स एक्सटिंक्ट कर जाए इनका प्रजाति। इसी वजह से इन्हें जो है नेचुरल पार्क हो गया, sorry national park, wild life sanctuaries हो गया, बायोस्फीयर हो गया, इनके अंदर जो है इन्हें बचा कर रखा जाता है। नेशनल पार्क में हो गया जैसे कि एनिमल्स को मेनली और कुछ प्लांट्स को फोकस करते हैं बचाने के लिए। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में हो गया कि एनिमल्स पे ज़्यादा ध्यान जाता है बचाने के लिए। बायोस्फीयर में हो गया कि उस प्लेस को पूरा बचाया जाता है जहाँ पर वो लोग रह रहे हैं, मतलब कि एक पूरा एरिया को, कि वहाँ के ट्रीज़ हो गए, वहाँ के एनिमल्स हो गए हैं, वहाँ पे जो भी चीज़ें उस सबको पूरा बचाया जा रहा होता है। तो इनके बीच में भी कुछ डिफरेंसेस हैं। इस डिफरेंस को आप सही समझने के लिए नेट पे भी जो है वो सर्च कर सकते हैं, या फिर अगर आप डिफरेंस सही से समझ नहीं पा रहे हैं तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको आंसर अच्छे से बता दूंगा। सो, तीनों भी के बीच में अगर डिफरेंस समझ में आने में दिक्कत हो तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं बता दूंगा आपको। तो यही यहाँ पे आगे बताया हुआ कि देखिए कि एनिमल्स हो गया, प्लांट, इनको कंजर्व कर लिए, और इवन जो हो गया कि कुछ लेक्स हो गए, ठीक है, उसमें भी कुछ एनिमल्स ये सब रहते हैं, उनको भी कंजर्व किया जाता है ताकि सबका जो हो गया बैलेंस सही से रह सके। मतलब कोई भी स्पीसीज हो गया, जाकि चाहे वो वाटर में रहता हो या फिर लैंड, ये सब कहीं पर भी, उन सबको जो है बचाया जा सके। आगे बताया हुआ है कि ह्यूमन एक्टिविटीज़ हो गया, उनके वजह से बहुत सारे जो कि नेचुरल हैबिटेट्स हो गए, ठीक है, जहाँ पर स्पीसीज रहा करते हैं, जैसे जीव जंतु रहा करते हैं, तो उनका वो इस मतलब डिस्टर्ब हो गया है, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, उन्हें या तो मार देते हैं या फिर उस जगह पूरा पेड़ पौधे को काट देते हैं, तो उनका या तो घर उजड़ जाता है या फिर हमें उन्हें मार देते हैं। तो इस चीज़ को भी जो हो गया कम करने के लिए बहुत सारे अवेयरनेस प्रोग्राम जो है चलाए गए हैं, जैसे कि फॉरेस्ट्री के तरफ की जैसे बचाने के लिए, जैसे कि वन महोत्सव, जिसके अंदर हम लोग फोकस करते हैं कि जितने भी एनिमल्स हो गए उनको ना मारा जाए, उनका केयर किया जाए। और भी इन्हें जैसे कि स्कूल चिल्ड्रंस को जो हो गया ये कैंप करा के दिखाया जाता है थोड़ा, मतलब जंगल इन सब चीज़ों को, एनिमल्स को, ताकि वो लोग भी समझ सके इनकी वैल्यू, ठीक है। इनको पूरा बातें बताया जाता है कि इनके मतलब स्पीसीज़ को, और इनकरेज किया जाता है कि वो लोग भी जो है आ, मतलब अप्रिसिएट कर सके नेचर को, उसके सारे चीज़ों को, ऐसा ना कि वो फ्यूचर में जाके नेचर को एक्सप्लॉइट करें। तो यहाँ पर क्या हो गया कि हम जो है जागरूक कर रहे हैं लोगों को कि वो जो है नेचर में रहने वाली चीज़ों को कम नुकसान पहुँचाए या फिर ना पहुँचाए, और जो इसकी ध्यान रखें, नहीं तो फ्यूचर में हो सकता है कि बहुत सारी चीज़ जो है वो ख़त्म हो जाए, लुप्त हो जाए, और ये जो हो गया बहुत बड़ा एक प्रॉब्लम बन जाएगा।
यहाँ तक कि बहुत सारे जो कंट्रीज़ हो गए उन्होंने लॉ पास कर दिया कि अगर वो लोग बर्ड्स एनिमल्स को मारते हैं तो उन्हें जो हो गया जेल हो जाएगा, इवन अदर एनिमल्स को भी वो लोग मारते हैं तो। तो यहाँ पर आपका इंटरनेशनल कंजर्वेशन जो कि सी I T S के बीच में हुआ था, इसमें यही बताया हुआ था कि कैसे बहुत सारे जानवरों की जो संख्या हो गया वो कम हो गया और इस वजह से उनके ऊपर पूरा ध्यान दिया जाता है ताकि लोग जो है उन्हें नुकसान ना पहुँचा सकें, जिससे कि इनका जो संख्या है वो बरकरार रहे और हो सके तो फ्यूचर में उनकी संख्या जो है और बढ़ जाए। मतलब कि उनके ऊपर ध्यान दिया जा रहा है, ड्यूटी बना दिया गया है कि इनको कंजर्व करके रखना। लोगों को जो है कुछ लोग ऐसा कर दिया कि किसी किसी प्लेस पे जाना मना कर दिया गया है ताकि वहाँ पर जो है कोई जा ना सके और वहाँ पे जो भी वाइल्ड लाइफ आपका हो गया, ठीक है, उसको या Natural Vegetation उन सबको कोई नुकसान ना पहुँचा सके। तो देख सकते हैं कि ये चीज़ बहुत बड़ा मतलब आ, कह सकते हैं चीज़ बहुत ज़्यादा ही बड़ा हमारे लिए है, क्योंकि इनमें से कोई भी एक चीज़ अगर लुप्त होता है तो उससे नेचर पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है, ठीक है, और इकोसिस्टम भी प्रभावित हो जाता है। तो ये हो गया इस चैप्टर के अंदर आपको दिया हुआ था कि सबके वैल्यू को बताया गया था। तो इस चैप्टर में सबके बारे में बताया गया, उनके यूजेस को बताया गया, उनके मतलब वैल्यू को बताया गया, इवन हम लोग कैसे उनको नुकसान पहुंचा रहे हैं, हम लोग कैसे उन्हें नुकसान पहुंचने से बचा सकते हैं, उन सब चीज़ों को बताया गया था। तो ये था आपका पूरे चैप्टर के अंदर इस सो इस पूरे वीडियो में सिर्फ इतना ही था। अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप जो है कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों से और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों मिलते हैं इसके अगले वीडियो में, ठीक है, और हो सका तो मैं बहुत जल्दी इसका क्वेश्चन आंसर भी ला दूंगा।